Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि जो हमारे बिगनर ड्राइवर आते हैं, जब वो गाड़ी सीखते हैं चलाना, मीन्स ड्राइविंग करना जब वो सीखते हैं तो वो बेसिकली ग्राउंड में सीखते हैं और कुछ हद तक जब ग्राउंड में क्लियर हो जाता है तब वो लोकल कोई अपने मोहल्ला या फिर किसी का भी जो बहुत बस्ती वाले जो रोड होते हैं उस पर ज्यादातर प्रैक्टिस करते हैं, मेन रोड में प्रैक्टिस नहीं कर पाते हैं। और उसके कारण बहुत सारा डर भी रहता है कि मेन रोड में बहुत सारे गाड़ियां चलती है और होना भी चाहिए क्योंकि अचानक मेन रोड में कोई गाड़ी सीख नहीं सकता है, उसको प्रॉब्लम हो सकती है, खासकर बिगनर ड्राइवर को। तो आज इसी चीज के बारे में बेसिकली टोटल डिस्कस करने वाले हैं, आपको बताने वाले हैं, कुछ टिप्स भी प्रोवाइड करने वाले हैं कि जब आपका ग्राउंड में आप गाड़ी आप चला लिए हैं, मीन्स अपना मोहल्ला साइड वाले जो रोड होते हैं जो जिसमें कम गाड़ी आना जाना करते हैं, उसमें जब आप बैलेंस बना लिए तो फिर जब आप मेन रोड में, जैसे कुछ आप देख रहे हैं मेन रोड में आए तो क्या क्या चीज को बारे में आप उसको ध्यान में रखना है जिससे आपका ड्राइविंग एक्सपीरियंस और ज्यादा बढ़ेगा और आपको एक जल्द से जल्द आप इसका रोड का एक्सपीरियंस भी आप ले पाएंगे। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंत तक जरूर देखें। अगर आप भी कोई बिगिनर ड्राइवर है तो आपका पूरा पूरा रोड एक्सपीरियंस जरूर हो जाएगा इस वीडियो देखने के बाद, और आपको कुछ टिप्स भी प्रोवाइड करेंगे जिससे आपको बहुत सारा आसानी होगा। तो फ्रेंड्स, अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें ताकि उन लोगों के पास ये इन्फॉर्मिंग वीडियो पहुंच सके। तो फ्रेंड्स, देर न करते हुए देखिए मैं गाड़ी के अंदर आ चुका हूँ, ठीक है। और ये मेरे कुछ सामने आप रोड देख सकते हैं। ये देखिए मेन रोड में भी बहुत तरह का रोड होते हैं। एक होता है जो सिटी के अंदर से गुजरता है, ठीक है, उसमें बहुत ज्यादा ट्रैफिक वगैरह रहती है, और एक रोड होता है कि जो थोड़ा सा खाली खाली रोड होता है। तो आप जब इनिशियल में आए तो कोशिश करें इस टाइप का रोड चुने, ठीक है, क्योंकि ये हाईवे भी रोड है, मीन्स मेन रोड भी है और यहाँ पे थोड़ा गाड़ी कम चलती है, ठीक है। और आगे जाने के बाद आपको सिटी भी मिलेगा जिसमें गाड़ी थोड़ा ज्यादा चलती है। तो मैं बेसिकली दोनों चीज में आपको चला के दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो देखिए गाड़ी कुछ मैं अभी रोड की इस साइड उतार के रखा हूँ, मैंने सीट बेल्ट ऑलरेडी लगा रखा हूँ, आप लोग भी हमेशा सीट बेल्ट लगा के चले, ठीक है। अब देखिए मैं गाड़ी को स्टार्ट करता हूँ, बेसिकली गाड़ी स्टार्ट हो गई, ठीक है। तो अब देखिए मैं रोड के जब स्टार्टिंग से आप समझिए, जैसे ही आप रोड के ऊपर आए, ठीक है, आप सबसे पहले अपना जो ओवरवीएम है दोनों साइड की और सेंटर वाला भी, इसको आप एडजस्ट करें, एडजस्ट करें। और जब आप रोड के साइड में आना है, मुझे अभी जैसे हल्का सा राइट लेकर रोड में आना है क्योंकि मैं पूरा रोड के नीचे साइड में उतरा हूँ। तो सबसे पहले हमेशा ध्यान रखिए लुकिंग ग्लास में देखने के बाद उसके बाद इंडिकेटर जरूर देखें, उसके बाद हल्का से इधर टर्निंग दे, जब गाड़ी कोई ना रहा है तभी इधर है, ये नहीं कि अचानक से गाड़ी को मोड़ के निकल जाए, वैसा गलती कभी भी नहीं करे। मेन रोड में या फिर कोई भी हाईवे रोड में बहुत ही सावधानी रखना जरूरी होता है। तो फ्रेंड्स देखिए दो नंबर में लगा के मैं गाड़ी को खींचा, सब कुछ वैसा ही करना है, आपको कुछ भी वैसा खास नहीं करना है। कोशिश करें जो सेंटर जो लाइन है, देखिए ये सेंटर जो लाइन है इससे हल्का सा इधर छोड़ के चले और इधर जो लास्ट वाला रोड उससे भी एक दो फीट छोड़ के चले। आप कोशिश करें अपने लेन में बीच में चलिए। अब देखिए जो गाड़ी सामने से आती है वहां से इसको पास देना है आपको, देखिए पास देंगे तो ऑलरेडी थोड़ा सा साइड देगा, अगर नहीं देता तो फिर आप जो जगह थोड़ा सा छोड़ के रखे वो आपका काम आएगा कि आप अपने साइड को दबा सके। देखिए यहाँ मैं इसको पास दे रहा हूँ क्योंकि मेरे साइड में आ रहा है, देखिए कैसे जा रहा है, है ना।
अब यहाँ पे मैं धीरे कर ले क्योंकि यहाँ पे गाड़ी है, ठीक है। तो आपको समझना होगा सिचुएशन, ये नहीं कि पास दिए और सीधे सीधे चले गए, नहीं, वैसा भी नहीं करना। कोई जरूरी नहीं कि वो आपको साइड दे ही दे, ये ये जस्ट आपको फॉर्मेलिटी है कि आपको करना है। देखिए वो मेरे साइड में आ रहा है, मैं पास दे रहा हूँ, देखिए तो थोड़ा आप दे वो आराम से निकल गया। तो ये आपको ऐसा करना है, ठीक है। अगर आप इस सिचुएशन में जल्दबाजी करेंगे तो हो सकता है आपका नुकसान हो सकता है, तो ऐसा नहीं करें, आराम से समझे कि वो सामने वाला क्या करता है। और नेक्स्ट देखिए, ये जो टर्निंग वाला एरिया है जहां से आपको ब्लाइंड स्पीड उधर से दिखता नहीं है, तो कोशिश करें आप विद इन स्पीड में आ जाए, सिक्सटी से सेवेंटी के अंदर ही रहे, क्योंकि इस एरिया में कभी भी कोई अचानक से, जैसे देखिए अभी वहां अचानक से गाड़ी आ गई ट्रक, और उसके उससे ज्यादा दिक्कत होता है कि वो अचानक से आप वहां पे देख रहे हैं कुछ गाय वगैरह आ गए, तो इसके कारण बहुत सारा दिक्कत भी होता है और कई बार एक्सीडेंट भी इसी के कारण होता है। तो इस चीज को आपको समझना है कि आपको स्पीड को कैसे कंट्रोल में रखना है कि अचानक कोई भी चीज आ जाए तो आप उसको कंट्रोल कर दें, खास के उस जगह में जहाँ पे ब्लाइंड स्पॉट हो। जहाँ पे रोड क्लियर देख रहा है वहां पे आप कितना भी स्पीड चलाएंगे तो उतना कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो बस देखिए आप अपने साइड में चलाएं, सामने वाला को हमेशा ध्यान रखें कि आपको हमेशा सोचना है कि वो क्या करने वाला है, तभी आप गाड़ी को आराम से चला सकते हैं। आपको कुछ समझना होगा, वो हाव भाव आप देख के उसको समझ सकते हैं कि फ्रंट वाला जो सामने वाला जो बंदा आ रहा है वो क्या कर रहा है। कोई जरूरी नहीं है कि आपको पास देने के अलावा वो पास मीन्स जैसे आप पास उससे मांगे वो दे ही दे, जस्ट एक फॉर्मेलिटी आपको यूज करना है। अदरवाइज आपको अगर नहीं होता तो सबसे आसान है कि गाड़ी को साइड कर ले, आपसे जितना हो सके, अगर जगह नहीं है तो गाड़ी को खड़ी कर ले, यही कर रही है। उससे ज्यादा अगर जबरदस्ती करेंगे तो आपका नुकसान होगा और आपका ही ज्यादा नुकसान होगा। तो फ्रेंड्स देखिए मैं गाड़ी को कुछ इस तरह से निकाल रहा हूँ। देखिए सामने से वो बाइक आ रहा है, इसको पास दिए वो साइड हो गया। पास का और हॉर्न का बहुत बड़ा रोल है। अब देखिए यहाँ से मुझे सपोज राइट जाना है, ठीक है। अधिकतर लोग जहाँ पे फंसते हैं वो या तो टर्निंग लेने में फंसते हैं या फिर यू टर्न लेने से फंसते हैं, ठीक है। तो देखिए मैं यहाँ से भी जा सकता था, बट मैं इधर से जानबूझ के आया कि अब इधर से मैं उसको उधर क्रॉस करना है तो कैसे करना है। मैं पहले देखिए इधर दबा दिया हूँ, ठीक है, मैं उधर से जा सकता था बट आप लोगों को दिखाने के लिए मैं इधर से टर्निंग ले रहा। अब देखिए उधर से गाड़ी आ रहा है, मेरे पीछे गाड़ी भी है, देखिए अब देख रहे हैं कुछ जा सकता है। अब मैं यहाँ पे रोकी, यहाँ से सबसे पहले मैं इंडिकेटर दिया हूँ, ठीक है। अब देखिए उधर से गाड़ी देख लिया कि जब उधर ही है तब मैं यहाँ से अपने गाड़ी को टर्न कर रहा हूँ। ये चीज हमेशा देखिए समझे पहले, ये नहीं कि अचानक से गाड़ी को टर्न और यू टर्न लेने में और टर्निंग लेने में बहुत ही खास ध्यान रखना पड़ता है फ्रेंड, क्योंकि अचानक कोई भी गाड़ी आ जाता है और आप एक रोड को छोड़ के दूसरे रोड में जा रहे हैं, तो आपको पहले ये जो रोड जो लाइन में आप चल रहे हैं उसका प्लस जो लाइन में आप जाने वाले, ये दोनों के बारे में आपको समझना पड़ेगा कि वो लाइन से कौन सा गाड़ी आ रही है जिधर मुझे जाना है, और वो लाइन जिधर से मैं छोड़ रहा हूँ तो मेरे साइड में या मेरे पीछे में कौन कौन सी गाड़ी है, इसको देखने के बाद ही आप लेन को चेंज करें या फिर टर्निंग ले या फिर यू टर्न ले, ठीक है। तो जैसे देखिए मैं यहाँ पे आराम से निकल गया, अब यहाँ पे मुझे रोड का कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए यहाँ पे सबसे बड़ा कुछ कुछ होता है कि अब मैं यहाँ पे सपोज छोटी छोटी जो गाड़ियां होती है उसे ओवरटेक कैसे करें, तो देखिए ओवरटेक करने के लिए खास के बाइक को हॉर्न जरूर दे, ठीक है, हॉर्न देंगे इधर साइड हो जाएगा।
बिना हॉर्न दिए मैं बाइक को कभी भी ओवरटेक नहीं करना फ्रेंड्स, क्योंकि बाइक पर अचानक कभी भी लेफ्ट और राइट कर सकता है, क्योंकि बहुत सारे जो बाइक्स होते हैं उसमें तो रियर व्यू मिरर भी सेट नहीं रहता, एडजस्ट नहीं रहता, तो उनको पता भी नहीं चलता पीछे से कौन सी गाड़ी आ रही है। और अगर आप इस साइड से निकलेंगे, हो सकता है वो हल्का से भी दबा देंगे तो आपको आ, आपके साथ गाड़ी को हिट कर सकते हैं। तो ऐसा गलत कभी भी ना करें फ्रेंड्स। देखिए ओवरटेक करने का मैं आपको सिंपली बता रहा हूँ, जब भी आप वहाँ पे जाए उसे थोड़ा सा पहले हॉर्न दे दे। अगर वो साइड देती है, पहले हॉर्न देने से ही नहीं होता, आपको देखना कि वो साइड दिया कि नहीं दिया। अगर आपको साइड दिया तो समझ जाए कि आपका हॉर्न सुन लिया। देखिए मैं हॉर्न दिया, ये साइड दे दिया, ठीक है, अब मैं साइड से निकाल लिया। तो इसी चीज के बारे में आपको बेसिकली समझना है, ठीक है। अगर वो साइड नहीं दे रहा तो आप थोड़ा सा देख लीजिए, जब आपका सेफ साइड हो जाए, आपको लगे कि वहां पे जगह हो जाए तो ही निकाले। तो फ्रेंड्स देखिए मैं आपको सबसे पहले यही बताया कि कुछ ऐसा रोड खोजे जहां पे आपका भीड़ मीन्स ट्रैफिक कम हो। तो देखिए यहाँ पे क्या है कि डिवाइडर है, ये जो लाइन देख रहे हैं व्हाइट लाइन, इसके अंदर आपको गाड़ी चलाना है। तो जस्ट आप स्टीयरिंग को स्टीयरिंग का रेस्पॉन्स को समझे, स्टीयरिंग को कंट्रोल को समझे कि आपको विद इन आपको एरिया उसके अंदर ही आपको गाड़ी को चलाना, और जैसे जैसे रोड टर्न हो रहा है वैसे वैसे आपको स्टीयरिंग को लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट करके बैलेंस करना है। मैं देखिए स्पीड को अभी चालीस में ही रखा हूँ, ठीक है, चालीस पचास साठ मैक्सिमम, उससे ज्यादा आपको नहीं चलाना है। तो फ्रेंड्स जैसे मैं आपको बताया हूँ, आपको समझना है कि आगे से भी गाड़ी आ रही है और आपको ओवरटेक भी करना है, उसके बाद अपने लेन में भी आना। ये ऐसा सिचुएशन होता है कि बहुत ज्यादा डेंजरस होता है। तो उस केस में आपको पहले समझना है, ठीक है, कि गाड़ी का डिस्टेंस आगे से कितना दूर है। अभी देखिए जैसे मुझे ओवरटेक करना है बट पीछे से एक गाड़ी आ रही है, ठीक है, तो मैं इसको जाने दे रहा हूँ। देखिए ये देखिए ये चला गया। अब मैं यहाँ से इंडिकेटर दे रहा हूँ क्योंकि मुझे इस लाइन में जानी है, पीछे से कोई गाड़ी है उसको पता हो जाना चाहिए। अब इंडिकेटर दिया, अब उसके बाद जस्ट फिर से लेफ्ट का इंडिकेटर देखिए वापस से अपने लेन में आ रहा था कि पीछे से जो गाड़ी आ रही है उसको भी पता होना चाहिए। इंडिकेटर का बहुत ही बड़ा रोल होता है जब आप ओवरटेक करते हैं, इस चीज को हमेशा ध्यान रखें, अदरवाइज आपको प्रॉब्लम हो सकता है कभी ना कभी, क्योंकि कोई भी गाड़ी अचानक से आ सकती है, आप उसको जान भी नहीं रहे हैं कि कल आगे से या फिर पीछे से कौन सी गाड़ी आ रही है। तो आप इसको जस्ट इंडिकेट कर रहे हैं कि मैं इधर लेफ्ट जा रहा हूँ और राइट जा रहा हूँ, तो उसको पता चल जाएगा कि ये गाड़ी लेफ्ट या राइट होने वाली है, तो वो अपने हिसाब से अपनी स्पीड को कंट्रोल कर लेगा। तो ये चीज का गलती कभी भी ना करें। बिना इंडिकेटर बहुत सारे लोगों को देखा, इनफेक्ट बहुत सारे लोग तो ओ आर वी एम को खोलते भी नहीं है। मैं बहुत सारे गाड़ी को देखा हूँ आगे पीछे चलते हुए कि अपने जितना भी ओ आर वी एम है सबको अनफोल्ड करके रखते हैं, पता नहीं मीन्स फोल्ड करके रखते हैं, सॉरी, पता नहीं क्यों ऐसे करते हैं। जबकि ओ आर वी एम के बिना गाड़ी आपको चलाना बहुत ही ज्यादा डिफिकल्ट है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि सामने जितना आप दिख रहे हैं उससे ज्यादा जरूरी है कि आपके पीछे कितना गाड़ी है, मीन्स अपने लेफ्ट अपने राइट और पीछे आपके कितना गाड़ी है, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है ना कि सामने से। सामने तो इंपॉर्टेंट नहीं है बट उससे कहीं ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपकी साइड में कि आपको देखते रहना है, ऑब्जर्व करते रहना है कि कौन सी गाड़ी आ रही है कौन सी गाड़ी जा रही है।
तो फ्रेंड्स जैसे मैं आपको बताया कि टर्निंग लेते हुए भी कैसे गाड़ी को चलाना है और ओवरटेक भी कैसे करना है, और बेसिकली रोड आपको फर्स्ट जब आपका ऐसा सारा क्लियर हो जाएगा सिचुएशन को, तो आप कहीं भी गाड़ी को निकाल सकते हैं, कितना भी ट्रैफिक में गाड़ी निकाल सकते हैं, कितना भी ज्यादा बिजी हो उसमें भी आप गाड़ी को निकाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स अब लास्ट में आपको बताना हूँ बताना चाहता हूँ कि अब आप जैसे सपोज गाड़ी को यू टर्न लेना है, तो यू टर्न लेने से सबसे बढ़िया है कि अगर आपको सपोज यहीं से यू टर्न लेना है बट यहाँ पे रास्ता कम है, तो आप ऐसा जगह खोजे जहाँ पे थोड़ा सा रास्ता ज्यादा क्लियर हो। अदरवाइज अगर ज्यादा दिक्कत हो तो, तो यहाँ से कर ले और कोशिश करें कि एक बार में यू टर्न ले, ठीक है। एक बार में यू टर्न लेने से आपको बहुत ज्यादा दिक्कत भी नहीं होगा। अभी स्टार्टिंग में आपको दो तीन बार आगे पीछे करना से क्या होता है कि ट्रैफिक लग जाती है, तो आपको कई बार घबराहट भी होने लगती है ज्यादा हॉर्न देने के कारण। तो ऐसा गलती ना करें, कोशिश करें अगर आपके पास जगह है तो जगह का यूज करें। सपोज देखिए मुझे यहाँ से यू टर्न लेना था तो मैं यहाँ पूरा दबा दिया, ठीक है, ये मैं पूरा दबा दिया। अब यहाँ से मैं एक बार में कोशिश करूंगा, ठीक है। ये देखिए मैं इंडिकेटर दिया हूँ, फिर लुकिंग ग्लास को देख रहा हूँ। अब यहाँ से मैं देखिए यहाँ पे ले लिया क्योंकि यहाँ पे रोड कम था। अब सपोज मुझे पीछे लेना, देखिए पीछे से बाइक आ रही है तो मैं उसको रोका। यही इसी कारण मैं आपको बताया कि कोशिश करें कि जगह इतना हो कि एक बार यू टर्न लो। अब ऐसा उसके बाद फिर देखिए फिर से आप ये आपका यू टर्न कंप्लीट हो गया। ये आप दो बार में किए, अगर यही जगह ज्यादा रहता तो एक बार में हो सकता था, बट कोई बात नहीं, हर जगह जरूरी नहीं है कि आपको जगह मिल जाए। बट मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर सपोज यहाँ से करना बट आगे ज्यादा स्पेस खाली है तो आप वहां से करें, ना कि यहाँ से। अगर नहीं है सब जगह एक जैसा है तो आपका मजबूरी है, तो आपको यहाँ पे करना ही पड़ेगा। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ कि आपका सारा डाउट क्लियर हो गया। फिर भी कोई कंफ्यूजन आप मुझे सिंपली कमेंट करें। फ्रेंड्स एक चीज और मैं बताना चाहता हूँ कि ये जितना भी गाड़ी होता है, ठीक है, जितना भी ड्राइविंग से रिलेटेड कोई भी चीज होती है, ये आपको प्रैक्टिस करने से होते हैं। आप इसको जितना ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ज्यादा आपका एक्सपीरियंस होते रहेगा। बट ये नहीं कि आप प्रैक्टिस के चक्कर में बहुत ज्यादा स्पीडली ड्राइव करें। देखिए स्पीड अलग चीज है। एक अच्छा ड्राइवर होता है कि धीरे में, कितना ज्यादा धीरे में वो बल्कि रोड, खराब रोड, जर्किन, इसको आराम से पार कर ले। स्पीड में कोई उड़ा के पार कर लेगा वो अच्छी बात नहीं है। आप इसको स्लो में कितना आराम से पार करें कि जो आपके पैसेंजर्स बैठे हुए हैं, जो आपके फैमिलीज बैठे हुए हैं, उनको जर्क, उनको कोई भी प्रॉब्लम ना हो और एक कंफर्ट राइड प्रोवाइड हो सके उसके लिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ कि आपका सारा डाउट क्लियर होगा। फिर भी कोई कंफ्यूजन मुझे सिंपली कमेंट करें और अगर मैं चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।